हैं वर्गीकरण। तो यहाँ तक कि हमारे जो निदेशक तत्व हैं वो आपको पता है कि 36 से लेकर 51 के बीच में दे रखे हैं, अनुच्छेद 36 से लेकर 51। और संविधान में स्पेशल प्रकार से इनका कोई वर्गीकरण नहीं किया गया है, पर समझने की दृष्टि से हम इनका वर्गीकरण कर सकते हैं। इनका वर्गीकरण हम उन अनुच्छेदों को लेते हुए करेंगे जो समानता को लिए हुए हैं, जिसमें किसी स्पेशल प्रकार की बात की गई है। जैसे मैंने इनका वर्गीकरण पांच प्रकार से किया है। पहला वह वर्ग रखा है जिसमें आर्थिक अधिकारों के बारे में बात की गई है, तो आर्थिक न्याय को सुनिश्चित करने वाले सिद्धांतों के बारे में हम बात करेंगे। जैसे आपका 39 आर्टिकल हो गया, 39 के बाद 42 हो गया, 43 हो गया, इस प्रकार के आर्थिक न्याय वाले जो आर्टिकल्स हैं वो इसमें आएंगे। 38 हो गया एक्सेट्रा। ये आगे अपन देखें। नीति निषेध तत्वों को समझने से पहले राज्य के अभिप्राय को जान लेना आवश्यक है। राज्य से अभिप्राय केंद्र सरकार, संसद, राज्य सरकार, विधानमंडल और भारत सरकार या राज्य सरकार के अधीन सभी स्थानीय और अन्य प्राधिकारी शामिल किए जाते हैं। अगर हम राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को समझना चाहते हैं तो उन्हें आसानी से विभक्त इस प्रकार से कर सकते हैं। जैसे हम पहले बात करते हैं आर्थिक न्याय संबंधी निदेशक तत्व। आर्थिक न्याय संबंधी है तो भारतीय संविधान के निर्माताओं का उद्देश्य भारत में एक लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना था और इस दृष्टिकोण से अधिकांशतः निदेशक तत्वों को आर्थिक सुरक्षा और आर्थिक न्याय के संबंध में व्यवस्था के बारे में बात की गई है। जैसे अगर हम देखें पहले बिंदु को, तो राज्य प्रत्येक स्त्री और पुरुष को समान रूप से जीविका के साधन उपलब्ध कराने का प्रयत्न करेगा, ऐसा विवरण अनुच्छेद उनचालीस क में किया गया है। दूसरी बात अगर करते हैं कि राज्य देश में भौतिक संसाधनों के स्वामित्व और नियंत्रण की ऐसी व्यवस्था करेगा कि अधिक से अधिक सार्वजनिक हित हो सके, और ये चीज़ जो आएगी अनुच्छेद उनचालीस ख के तहत आएगी। राज्य इस बात का भी ध्यान रखेगा कि संपत्ति और उत्पादन के साधनों का इस प्रकार केंद्रीकरण न हो कि सार्वजनिक हितों को किसी भी प्रकार की हानि पहुंचे। ये अनुच्छेद उनचालीस ग के तहत आएगा। प्रत्येक राज्य नागरिकों को, चाहे वह स्त्री हो या पुरुष, समान कार्य के लिए समान वेतन का प्रावधान करेगा। उनचालीस घ। राज्य श्रमिक पुरुषों और स्त्रियों के स्वास्थ्य और शक्ति तथा बालकों की सुकुमार अवस्था का दुरुपयोग न होने देगा। उनचालीस अड़ंग के अनुसार राज्य द्वारा बच्चों को स्वस्थ रूप में विकसित और विकास के लिए अवसर तथा सुविधाएं प्रदान की जाएंगी। उन्हें स्वतंत्रता और सम्मान की स्थिति प्राप्त होगी और बच्चों तथा युवकों की शोषण से तथा भौतिक या नैतिक परित्याग से रक्षा की जाएगी। अनुच्छेद उनचालीस च।
राज्य अपने आर्थिक साधन के अनुसार और विकास की सीमाओं के भीतर यह प्रयास करेगा कि सभी नागरिक अपनी योग्यता के अनुसार रोजगार व शिक्षा पा सकें। व बेरोजगारी, बेकारी, बुढ़ापा, बीमारी, असमर्थता आदि दशाओं में सार्वजनिक सहायता प्राप्त कर सकें। अनुच्छेद इकतालीस। राज्य ऐसे प्रयत्न करेगा कि व्यक्तियों को अपनी अनुकूल अवस्थाओं में ही कार्य करना पड़े तथा स्त्रियों को प्रसूति सहायता के लिए उपबंध कराएगा। 42। राज्य इस बात का प्रयत्न करेगा कि कृषि और उद्योगों में लगे हुए सभी मजदूरों को अपने जीवन निर्वाह के लिए यथोचित वेतन मिल सके, उनका जीवन स्तर ऊपर उठ सके, वे अवकाश के समय का उचित उपयोग कर सकें तथा उन्हें सामाजिक और सांस्कृतिक उन्नति का अवसर प्राप्त हो सके। ज्ञातव्य है कि मनरेगा राज्य के इसी संवैधानिक लक्ष्य की पूर्ति की दिशा में केंद्र सरकार प्रायोजित एक कार्यक्रम है। राज्य यह भी प्रयास करेगा कि गांव में व्यक्तिगत तथा सहकारी आधार पर कुटीर उद्योगों को प्रोत्साहन दे। अनुच्छेद 43। राज्य कृषि और पशुपालन को आधुनिक और वैज्ञानिक बनाने का प्रयास करेगा तथा विशेष रूप से दुधारू व वाहक पशुओं की नस्ल के संरक्षण और सुधार के लिए तथा उनका वध रोकने के लिए कदम उठाएगा। अनुच्छेद 48। राज्य उचित व्यवस्थापन या अन्य प्रकार से औद्योगिक संस्थाओं के प्रबंधन में कर्मचारियों को भागीदार बनाने के लिए कदम उठाएगा। ऐसी व्यवस्था जो है बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ी गई थी अनुच्छेद 43 क के रूप में। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, राज्य द्वारा व्यक्तियों के मध्य आय, प्रतिष्ठा, अवसर तथा सुविधाओं की असमानता को समाप्त करने का प्रयत्न अनुच्छेद 38 में किया गया है और ये अनुच्छेद 38 के उपखंड 2 के तहत ठीक से परिभाषित किया है, जिसे चवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है। इस प्रकार 12 बिंदुओं में आर्थिक न्याय संबंधी निदेशक तत्वों को स्पष्ट किया गया है।